हेलो साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है PSP CLASSES पर। दोस्तों फटाफट से सभी दोस्त हमारे साथ जुड़ जाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों। और हमारी क्लासों का रेगुलर टाइम टेबल आप देख सकते हो। सामान्य हिंदी सुबह सात बजे, रीजनिंग सुबह ग्यारह बजे, शिक्षण अभिरुचि शाम पाँच बजे, भारत का सामान्य ज्ञान आठ बजे, राजस्थान का सामान्य ज्ञान नौ बजे। ये दो क्लासें रेगुलर अभी चल रही है दोस्तों, और ये तीनों क्लासें अभी थोड़े दिन तक नहीं चलेगी, ये अपने नेक्स्ट मंडे से अपने शुरू हो जाएगी दोस्तों। मंडे आ रहा है, इस मंडे से शुरू हो जाएगी, ठीक है, सोमवार से। और ये क्लास शिक्षण अभिरुचि वाली क्लास है, ये हमारे सेकंड चैनल जो PSP CLASSES 2.0 पर होने वाली है, वो भी सब्सक्राइब कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्लास को शुरू करते हैं। राजस्थान की व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था है, वो हम कवर टॉपिक कर रहे हैं दोस्तों। पिछले क्लास के अंदर हमने तीस क्वेश्चन किए थे और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस क्लास में कवर करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, सांसी जनजाति की उत्पत्ति किस व्यक्ति के द्वारा मानी जाती है दोस्तों? सोसमल, सांस्मरण, सॉरी सांसारमण, रमणा, ऑप्शन सी है सीसराम, ऑप्शन डी है राणा साहसी। यानी जो सांसी जनजाति है उसकी उत्पत्ति की व्यक्ति किस व्यक्ति के द्वारा मानी जाती है दोस्तों, वो बताना है। वो है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए, सोसमल के व्यक्ति के द्वारा। किस जनजाति में पंचायत के मुखिया को मुखी कहा जाता है? मीणा जनजाति, option B Sansi, option C Garasia, option D है डामोर। जल्दी से कमेंट आने दीजिए दोस्तों, बहुत लाइट अभी पिछले दोस्तों चार से पाँच दिनों से नहीं है दोस्तों हमारे यहाँ पर, क्योंकि हमारा जो गांव क्षेत्र पड़ता है दोस्तों, हमारे क्षेत्र पड़ता है, वहाँ पर गांव के अंदर लाइट की दिक्कत है बहुत ज़्यादा अभी। और जो हमारा ट्रांसफार्मर है वो जल चुका है, इस वजह से दोस्तों बिजली विभाग के अंदर ट्रांसमीटर भी नहीं आता है, इस वजह से लाइट भी नहीं है दोस्तों। बहुत ज़्यादा गर्मी है रूम के अंदर। केवल आपके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दो। किसी न किसी दोस्तों साइड में जाके आपके मोबाइल चार्जिंग करके लाता हूँ, फिर आपके लिए क्लास लेता हूँ, फिर आप मेहनत आप देखिए मेरी। अभी दोस्तों देख लीजिए मोबाइल का सिक्सटी परसेंट है, ये देख लो। किस जनजाति में पंचायत के मुखिया को मुखिया कहा जाता है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, डामोर, ठीक है। चलिए सुमेलित करना है दोस्तों, किस किस ने किस प्रकार। ब्रह्म समाज की स्थापना कब होती है? आर्य समाज की, रामकृष्ण मिशन की शुरू कब होती है स्थापना? सारी चीज़ों की चर्चा करिए, फटाफट से बताइए, ठीक है। इसको सुमेलित करना है आपको। Question number thirty three, option number आपका को जाए कौन सा हो जाएगा? ब्रह्म समाज की स्थापना होती है अठारह सौ अट्ठाईस के अंदर, आर्य समाज की स्थापना होती है अठारह सौ पिचहत्तर के अंदर, रामकृष्ण मिशन की स्थापना होती है अठारह सौ सत्तानवे के अंदर, ठीक है। अब आप याद कर सकते हो डायरेक्ट टू डायरेक्ट, अगर फिर भी याद नहीं हो रहे तो बता देना दोस्तों।
आसान तरीकों से याद हो सकता है, आसान तरीके हैं, कुछ भी अलावा नहीं दे रखे हैं आपको। उसके बाद हो जाएगा आपका सुमेलित करने वाला क्वेश्चन आपका सही हो जाएगा कौन सा, तीन दो एक, जिस ऑप्शन में है वो करेक्ट हो जाएगा। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828, आर्य समाज की 1875, रामकृष्ण मिशन की स्थापना होती है अठारह सौ सत्तानवे के अंदर, ऑप्शन नंबर थ्री टू वन। अगला ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। इसके अंदर अठारह सौ उनतीस में किसने सती प्रथा का विरोध किया था दोस्तों, कौन थे वो सती प्रथा का विरोध करते हैं? Lord Canning, Lord Dalhousie, Lord Mountbatten, Lord Bentinck. कौन थे जो सती प्रथा का विरोध करते हैं, वो कौन थे? क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का राइट आंसर क्या होने वाला है? थर्टी फोर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो थे लॉर्ड बेंटिंक, जिन्होंने दोस्तों इसकी करते हैं अपनी शुरुआत जो सती प्रथा का विरोध करते हैं, ठीक है, सती प्रथा का विरोध करने वाले हैं Lord Bentinck. Question number thirty four. Damor जनजाति सर्वाधिक किन जिलों में पाई जाती है? बूंदी, सिरोही, कोटा, झालावाड़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़। डामोर जनजाति सर्वाधिक कहां पर निवास करती है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? सी, बांसवाड़ा, डूंगरपुर के अंदर डामोर जनजाति सर्वाधिक इन जिलों में निवास करती है। किस जनजाति के पुरुषों में स्त्रियों की स्त्रियों की तरह गहने पहनने का रिवाज है? सहरिया, डामोर, सांसी, कंजर। दोस्तों सभी को बता दीजिए, राइट आंसर दे दीजिए फटाफट से, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। किस जनजाति के पुरुषों में स्त्रियों की तरह गहने पहनने की रिवाज है दोस्तों? थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर सी है, सी नहीं दोस्तों बी हो जाएगा, ठीक है। डामोर, डामोर जनजाति है जो पुरुषों में स्त्रियों की तरह पहनने की दोस्तों रिवाज समझ लो दोस्तों, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। थर्टी सेवन, डामोर जनजाति में गांव की सबसे छोटी इकाई कहलाती है? कल्ला, फाइटे, फल्ला, हुर्रे। डामोर जनजाति में गांव की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है दोस्तों? जल्दी से कमेंट करिए, जल्दी से, कोई हाँ ना में जवाब नहीं दोस्तों, यस या नो रही चाहिए मुझे राइट आंसर फटाफट से, जल्दी से कमेंट करिए फटाफट से। Question number thirty seven, option C है फल्ला। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट दोस्तों, शहरियों की छोटी बस्ती कहलाती है? सकरिया, शहरना, छूटना, इनमें से कोई नहीं। जो शहरियों की सबसे छोटी बस्ती होती है उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ऑप्शन आपका हो जाएगा सी, छूटना।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान में प्राचीन काल में किस धर्म व प्रचार सॉरी धर्म का प्रचार एवं प्रसार हुआ? वैष्णव धर्म का, सिख धर्म का, इस्लाम धर्म का, वैदिक धर्म का। जो राजस्थान में सबसे प्राचीन काल में किस धर्म का धर्म पूछ लिया जाए तो दोस्तों अलग हो जाएगा। और दोस्तों राजपूत काल में या दोस्तों कौन से धर्म का, हिंदू धर्म का सबसे ज्यादा प्रचलन हुआ था। और प्राचीन काल में दोस्तों धर्म का प्रचार प्रसार कौन सा धर्म का हुआ था? वो हुआ था वैदिक धर्म का। क्वेश्चन नंबर चालीस दोस्तों, थोड़ी सी स्पीड रख रहे हैं ताकि दोस्तों फटाफट से हमारे क्वेश्चन कंप्लीट हो सके। छठी शताब्दी में राजस्थान में मुख्य रूप से मुख्य रूप से पूजा होती थी। किसकी पूजा होती थी? इंद्र पूजा, अग्नि पूजा, सूर्य पूजा, वृक्ष पूजा। जो छठी शताब्दी थी उस समय राजस्थान में मुख्य रूप से पूजा किसकी होती थी दोस्तों? जल्दी से कमेंट करिए। सूर्य पूजा होती थी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, राजस्थान में सर्वाधिक किस धर्म के लोग रहते हैं? इस्लाम धर्म के, हिंदू धर्म के, ईसाई धर्म के, सिख धर्म के। राजस्थान में सर्वाधिक किस धर्म के लोग रहते हैं? क्वेश्चन नंबर 41 का दोस्तों कौन सा आंसर कंप्लीट होने वाला है, आंसर करेक्ट होने वाला है? 41 का दोस्तों ऑप्शन हो जाएगा बी, हिंदू धर्म के सर्वाधिक राजस्थान में लोग रहते हैं। हिंदू धर्म के सबसे ज़्यादा व्यक्ति अपने राजस्थान में सबसे ज़्यादा निवास करते हैं। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ। जैन धर्म में सफेद वस्त्र धारण करने वाले साधु किस पंथ के हैं? स्थानकवासी, दिगंबर, तेरापंथी, श्वेतांबर। जो जैन धर्म में सफेद वस्त्र धारण करने वाले साधु किस पंथ के हैं दोस्तों जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर 42 का राइट आंसर कौन सा होने वाला है? वो हो जाएगा आपका कौन सा, कौन सा जल्दी से कमेंट करो। सफेद वस्त्र धारण करने वाले साधु थे वो श्वेतांबर पंथ के थे। सर्वप्रथम 1834 में किस राज्य में कन्यावध को अवैध ठहराया गया? जयपुर, उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर। यानी सर्वप्रथम अठारह सौ चौंतीस में किस राज्य में कन्यावध को अवैध ठहराया गया था? क्वेश्चन नंबर 43 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका ए। किस जिले में दोस्तों, राज्य में नहीं, किस जिले में? उस टाइम राज्य भी था दोस्तों, लेकिन उस टाइम रियासत को जिले राज्य के रूप में माना जाता था। कौन सा राज्य था, ठीक है बताइए। ए जयपुर दोस्तों, अपने सबसे ज्यादा जयपुर ने दोस्तों सर्वप्रथम कन्या वध को अवैध ठहराया था। क्वेश्चन नंबर चौवालीस दोस्तों, राजस्थान में आठवीं से बारहवीं शताब्दी के मध्य सर्वाधिक पूजे जाने वाले देवता रहे विष्णु, ब्रह्मा, महेश, गणेश।
आठवीं सदी में आठवीं सदी से बारहवीं सदी के मध्य सर्वाधिक पूजे जाने वाले देवता कौन रहे हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का राइट आंसर सभी दोस्त आने दीजिए। फोर्टी फोर का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ब्रह्मा। ब्राह्मण थे दोस्तों जो सब आठवीं सदी से बारहवीं सदी के बीच में सर्वाधिक पूजे जाने वाले देवता रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, मुसलमान इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन थे? मोहम्मद साहब, सैयद अहमद खां, मोइनुद्दीन चिश्ती, शेखू बाबा। जो मुसलमान या इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं दोस्तों? फोर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ए हो जाएगा, मोहम्मद साहेब। ये प्रवर्तक माने जाते हैं मुसलमान जो इस्लाम धर्म है दोस्तों इसके प्रवर्तक। पारसी धर्मा धर्मावलंबी किस देवता की पूजा करते हैं? सूर्य व अग्नि की, अग्नि की, विष्णु की, महेश की। जो फारसी या धर्मावलंबी किस देवता की पूजा करते हैं? फोर्टी सिक्स का कौन सा राइट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ए, सूर्य व अग्नि की पूजा करते हैं फारसी व धर्मावलंबी। राजा राम मोहन राय व लॉर्ड बेंटिंक ने किस सन से सती प्रथा का विरोध किया? 1825 ईस्वी, 1840 ईस्वी, अठारह ईस्वी, 1850 ईस्वी। जो राजा राम मोहन राय थे जो वह लॉर्ड बेंटिंक थे दोस्तों, किस सन से दोस्तों सती प्रथा का विरोध करते हैं? 47 का कौन सा राइट हो जाएगा? सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अठारह सती प्रथा का विरोध करते हैं। सल्तनत काल में राजस्थान कालीन धर्म में जो परिवर्तन आया था वह था धर्म राजनीति पर हावी हो गया, धर्म में राजनीति का प्रवेश न हो सका, राजपूत कालीन धर्म विदेश में फैला, मुस्लिम शासकों के अत्याचार होने लगे व लोगों को बलपूर्वक मुस्लिम धर्म ग्रहण करने को बाध्य किया गया। क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर दे दीजिए। जो सल्तनत काल में राजस्थान कालीन धर्म की परिवर्तन आया था जो वह था मुस्लिम शासकों के अत्याचार होने के कारण वह लोग बलपूर्वक मुस्लिम धर्म ग्रहण करने के बाध्य किया गया था, जिसके कारण दोस्तों धर्म परिवर्तन आया था। दोस्तों राजस्थान कालीन धर्म को में जो परिवर्तन सबसे ज़्यादा सल्तनत काल के अंदर आया था, क्योंकि मुस्लिम शासक थे दोस्तों, उन्होंने जो भी अलग अलग दोस्तों धर्म के लोग थे उन पर आकर अपने अत्याचार किया, जिसकी वजह से दोस्तों अपने दबाव में आकर उन्होंने उन्होंने धर्म को परिवर्तन किया। राजस्थान के धार्मिक जीवन में नई दिशा देने में सर्वप्रथम योगदान किस संत का था? लालदास, मलकुदास, मलुकदास, धन्नाजी, दयानंद।
राजस्थान में धार्मिक जीवन में नई दिशा में सर्वप्रथम योगदान किस संत ने दिया था? Option number A Laldas, option B मल Malukdas, option C Dhannaji, option D Dayanand. Question number forty nine का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा धन्ना जी। क्वेश्चन नंबर पचास, कौन सी दुख की रस्म नहीं है? मृत्यु भोज, मोसर, संदरवाड़ा, सोमेला, सामेला। क्वेश्चन नंबर पचास का राइट आंसर बता दिया क्या आपको? डी ऑप्शन सामेला, ठीक है, वो कर दिया ना, क्योंकि मैं थोड़ा सा काम आ गया था बीच में, इस वजह से वीडियो को रिकॉर्ड करना रोक पाया, रोक दिया था। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, मध्यकालीन भारत में मुस्लिम शासक में हिंदू समाज में फैली बुराइयों को मिटाने के आंदोलन के प्रवर्तक राजस्थान में रहे हैं। दादू दयाल जी, नामदेव, जाम्भोजी, रामदास। जो मध्यकालीन भारत था उसमें मुस्लिम शासकों ने हिंदू समाज पर फैली बुराइयों को मिटाने के आंदोलन के प्रवर्तक राजस्थान में कौन रहे थे? तो आप सभी को पता है दादू दयाल जी थे, सबसे ज्यादा प्रवर्तक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 52, नवनिर्मित गृह प्रवेश के समय संबंधियों को जो दावत दी जाती है उसे कहते हैं बरी, नांगल, बिंदोली, बडार। जल्दी से 52 का राइट आंसर दे दीजिए। क्वेश्चन नंबर 52 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट, नांगल। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों फटाफट से दोस्तों कवर करते हैं। सुमेलित करना है दोस्तों वंश और स्थान कहाँ कहाँ से थे? राजपूत वंश, चौहान वंश, कछावा वंश, यादव वंश, करौली, जयपुर, कोटा, जैसलमेर। जल्दी से कवर करिए फटाफट से। कौन सा वंश कौन से स्थान से संबंधित था? राजपूत वंश जैसलमेर, चौहान वंश कोटा, कछावा वंश जयपुर और यादव वंश करौली। राजपूत वंश जैसलमेर, चौहान वंश अपना कोटा, कछावा वंश जयपुर, यादव वंश करौली। चार तीन दो एक जिस ऑप्शन में है वह करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन 54, जागीरदारी प्रथा के साथ समाप्त होने वाली प्रथा थी त्याग प्रथा, सती प्रथा, पर्दा प्रथा या बेगार प्रथा। यानी जागीरदारी प्रथा के साथ समाप्त होने वाली कौन सी प्रथा थी? क्वेश्चन नंबर 54 का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होने वाला है? क्वेश्चन नंबर 54 का दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा, बेगार प्रथा थी जो जागीरदारी प्रथा के साथ ही समाप्त हो गई थी। क्वेश्चन नंबर 55, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस प्रथा का समर्थन किया था? ऑप्शन ए डाकन प्रथा का, ऑप्शन बी है सती प्रथा का, ऑप्शन सी है बेगार प्रथा का, ऑप्शन डी है विधवा पुनर्विवाह का।
स्वामी दयानंद सरस्वती ने दोस्तों सबसे ज्यादा समर्थन किया था, वो क्या था? विधवा पुनर्विवाह पर सबसे ज्यादा दबाव बनाया था। विवाह संबंधी रस्म नहीं है। पहरावणी, जोसर, बरी बड़ला और काकनडोरा कौन सी हो जाएगी दोस्तों? जल्दी से बताइए। 56 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, जोसर। और तीनों से विवाह से संबंधित रस्म है। जल्दी से स्पीड रखिए थोड़ी सी। हाली शब्द का अर्थ है बेरोजगार, यजमान, घरेलू नौकर, वैदिक मंत्रों का उच्चारण करने वाला। हाली शब्द का अर्थ क्या हो जाएगा? हाली शब्द का अर्थ हो जाएगा दोस्तों आपका घरेलू नौकर। 58 का शिया सुन्नी संप्रदाय किस से संबंध रखते हैं? जो शियाई शिया सुन्नी संप्रदाय है, मुसलमान, हिंदू, ब्राह्मण, पारसी, वो रखते हैं आपके मुसलमान। अगला, राजस्थान में वैष्णव धर्म का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है सिंधु सभ्यता में, घोसुंडी लेख में, पुराणों में, आहड़ सभ्यता में। जो वैष्णव धर्म है राजस्थान के अंदर, उसका सर्वप्रथम उल्लेख है वो कहां से मिलता है हमें? प्राचीन उल्लेख वो मिलता है हमें घोसुंडी शिलालेख से। क्वेश्चन नंबर 60, विलियम बेंटिक द्वारा किस प्रथा पर रोक लगाई गई थी? बाल विवाह, पर्दा प्रथा, विधवा विवाह, सती प्रथा। क्वेश्चन नंबर 60, सती प्रथा। अगला 61 नंबर क्वेश्चन आपका, अपनी प्रतिज्ञा के कारण स्वतंत्रता के बाद किस जनजाति ने चित्तौड़ में प्रवेश किया? गाड़िया लुहार, भील, ग्रासिया, मीणा। जो अपनी प्रतिज्ञा के कारण स्वतंत्रता के बाद किस जनजाति ने चित्तौड़ में प्रवेश किया था? 61 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गाड़िया लुहार। 62, किस सभ्यता में मछली पकड़ने के कांटे का प्रयोग किया था? कालीबंगा सभ्यता, वैदिक सभ्यता, अहड़ सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता। वो थी गणेश्वर सभ्यता। अगला और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, किस स्थान पर लोहा बनाने का, बनाने की प्राचीनतम भटिया मिली? सुनारी, रेड, बैराट, नोहर। वो मिली थी सुनारी। सभी दोस्त वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। जो भी अगर दिक्कत आ रही तो हमारे WhatsApp number 8306061093 description के अंदर दिए हुए हैं, उन पे संपर्क करते हो, कर सकते हो व्हाट्सअप से, और अपने टेलीग्राम पर पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। ठीक है, थैंक यू. और अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो।